नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नमिता सचदेव। Careworldtv के स्पेशल प्रोग्राम में आपका स्वागत करती हूं जिसका नाम है Aanchal, the desire for a child. दोस्तों, पेरेंटहुड एक बहुत वंडरफुल एक्सपीरियंस होता है, लेकिन जो तमाम कपल्स इस एक्सपीरियंस से दूर होते हैं वो इसे महसूस नहीं कर पाते, क्योंकि वो सब infertility का शिकार होते हैं और उन्हें लगता है कि इस प्रॉब्लम का कोई सॉल्यूशन नहीं है। लेकिन आपको बता दें दोस्तों कि इस प्रॉब्लम का भी सॉल्यूशन है, यानी infertility को भी अपनी ज़िंदगी से दूर किया जा सकता है और आपका आंगन भी खुशियों से भर सकता है। ज़रूरत होती है सही गाइडेंस की, और हम हमेशा बात करते हैं infertility से जुड़े किसी न किसी पहलू के बारे में, उसके किसी न किसी ट्रीटमेंट के बारे में। एक बार फिर हम उसी के बारे में बात करेंगे और एक ऐसी टेक्निक जिससे infertility को दूर किया जा सकता है, उसका नाम है ICSI और IMSI। क्या होती है ICSI, क्या होती है IMSI, इसके बारे में अधिक जानकारी देने के लिए हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं renowned gynaecologist and IVF specialist doctor Shobha Gupta. Doctor Shobha, आपका बहुत बहुत स्वागत है Careworldtv के इस खास पेशकश में।
Thank you.
इससे पहले कि मैं आपसे ICSI और IMSI के बारे में ज़्यादा बातचीत करूं या जानूं कि ये क्या होती है, इस ट्रीटमेंट को कैसे परफॉर्म किया जाता है, मैं अपने दर्शकों को बताना चाहूँगी कि अगर आप भी infertility के शिकार हैं और आपको लगता है कि इस प्रॉब्लम को दूर नहीं किया जा सकता, तो ये गलत है, क्योंकि इस प्रॉब्लम को दूर बिल्कुल किया जा सकता है। इसके बारे में अधिक जानकारी के लिए आप संपर्क कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपके टीवी स्क्रीन पर लगातार फ्लैश कर रही हैं। सबसे पहले आपसे जानना चाहूँगी डॉक्टर शोभा अपने शो पर कि ICSI और IMSI क्या होता है?
ICSI को हम बोलते हैं इंट्रासाइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन, और इन जो IMSI है उसका फुल फॉर्म है कि मॉर्फोलॉजिकली सेलेक्टेड जो स्पर्म्स है ना उसको हम उसमें इंजेक्ट करते हैं।
जी। जी।
ये प्रोसीजर बेसिकली डेवलप किया गया है मेल infertility के केसेस में। पहले क्या होता था, आईवीएफ डेवलप हो गया जिसको हम नेचुरली बोलते हैं टेस्ट ट्यूब बेबी की साइकिल बोलते हैं। जब महिला की ट्यूब बंद होती थी लेकिन पुरुष एकदम ठीक है, उसके स्पर्म्स काउंट्स ठीक है, तो हम आईवीएफ के ज़रिए भ्रूण तैयार करते थे और हम गर्भाशय में डाल देते थे।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
लेकिन जब मेल्स में प्रॉब्लम होती थी, जैसे मेल्स के शुक्राणु बहुत कम हैं, उनकी मोटिलिटी में प्रॉब्लम है, तो कोई सोल्यूशन नहीं था।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
आजकल ये टेक्निक आ गई है ICSI और IMSI जो भी है, इसमें क्या है कि अगर मेल्स के शुक्राणु में बहुत ज़्यादा कमी है, जैसे कि 10 मिलियन काउंट है, 1 मिलियन काउंट है, या फिर मोटिलिटी में बहुत ज़्यादा कमी है जिसमें आईवीएफ भी कारगर नहीं है, आईवीएफ भी सोल्यूशन नहीं था, उसमें ICSI के ज़रिए अब भ्रूण तैयार किया जा सकता है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
और अब, अ, बिल्कुल भी जो ये कपल्स हैं जिनमें मेल infertility के शिकार हैं, वो भी अब संतान सुख प्राप्त।
जैसे आपने ये तो बताया कि ICSI और IMSI क्या होता है, अब हमें ये भी बताएं कि इस टेक्निक को कैसे परफॉर्म किया जा सकता है।
जो ICSI टेक्निक है उसमें बेसिकली प्रॉब्लम कहाँ पर है, मेल का जो स्पर्म है या तो उसकी गति बहुत कम है और वो अंडे को नेचुरल तरीके से हिट करके फर्टिलाइज़ नहीं कर पाता, या फिर वो अमाउंट उसका इतना कम है कि वो अंडे को फर्टिलाइज़ नहीं कर पाता।
जी। हम्म, हम्म।
शुक्राणुओं का जो काउंट है वो बहुत ज़्यादा कम है, सिर्फ एक मिलियन, पॉइंट फाइव मिलियन ऐसा आपका जो काउंट आ रहा है।
हम्म।
तो उसमें हम क्या करते हैं, अंडे की जो बाहरी झिल्ली होती है जिसको हम ग्रेनुलोसा भी बोलते हैं, हम बाहरी झिल्ली को हटा देते हैं और उसको हम माइक्रोस्कोप के अंदर पकड़ते हैं और दूसरे एक इंजेक्टिंग पाइपेट होता है, इंजेक्शन नीडल में हम एक स्पर्म लेते हैं, शुक्राणु लेते हैं, और क्योंकि शुक्राणु खुद से हिट करके अंडे के अंदर नहीं जा सकता तो हम उस नीडल के ज़रिए शुक्राणु को अंडे के न्यूक्लियस पे डाल देते हैं और फर्टिलाइजेशन इस आ, में हेल्प कर देते हैं और फिर भ्रूण तैयार कर सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जब मेल्स का काउंट कम था, जिसमें कि आईवीएफ भी टेक्निक सफल नहीं हो पाती थी, जो ICSI और IMSI है ये बहुत ही उनके लिए बून है, एक तरह का वरदान है कि अब वो लोग भी अपना जेनेटिक बेबी पा सकते हैं।
हम्म हम्म हम्म। हम्म। तो ICSI और IMSI के बारे में आपसे और डिस्कस करूंगी, लेकिन उससे पहले अपने व्यूअर्स को बता दूं कि अगर आप भी ICSI और IMSI ट्रीटमेंट के द्वारा infertility को अपने जीवन से दूर करना चाहते हैं, ज़रूर कर सकते हैं। इसके लिए अधिक जानकारी के लिए आप संपर्क कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट डिटेल्स लगातार आपके टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रही हैं। जैसे आपने ICSI और IMSI बताया, हमने बात की है आईवीएफ और आईयूआई के बारे में भी। किस तरह से ये ट्रीटमेंट और ज़्यादा कारगर साबित हो सकता है, या फिर मैं कहूँ कि डिफरेंट साबित हो सकता है आईवीएफ और आईयूआई से?
देखिए, जब भी हम बात करते हैं आईयूआई और आईवीएफ की, तो ये जो टेक्निक्स है ना, ये फीमेल मतलब महिला में जैसे प्रॉब्लम है, अंडा नहीं बन रहा, अंडा रप्चर नहीं हो रहा, लेकिन पुरुष है वो बिल्कुल सही है, तो हम आईयूआई कर देते हैं।
हम्म। हम्म।
ट्यूब्स खुली हुई हैं तो हम आईयूआई ट्राई करते हैं।
हम्म।
अगर महिला की ट्यूब्स बंद हैं और पुरुष इसमें भी बिल्कुल ठीक है, उसके शुक्राणु वगैरह बिल्कुल ठीक है, तो हम टेस्ट ट्यूब बेबी बनाते हैं आईवीएफ के ज़रिए और उसको गर्भाशय में डाल देते हैं।
जी।
लेकिन जो ICSI और IMSI है वो मेल infertility में कारगर होता है कि जहाँ पर महिला नॉर्मल भी हो सकती है और महिला में कोई प्रॉब्लम भी हो सकती है, लेकिन पुरुष के जो स्पर्म्स हैं, शुक्राणु हैं, उनकी या तो मात्रा में इतनी कमी है या फिर उनकी गति या मोटिलिटी में इतनी कमी है कि वो खुद से फर्टिलाइज हो ही नहीं सकता अंडा। तो उस स्थिति में हम ICSI और IMSI का यूज़ करते हैं, हम सब स्पर्म सेलेक्ट करते हैं और फर्टिलाइज कराते हैं एग को और भ्रूण तैयार करते हैं और फिर उसके महिला के गर्भाशय में डालते हैं।
हम्म। हम्म और इसके अलावा मैं अगर जानना चाहूँ कि किस तरह से ट्रीटमेंट काम करता है, मतलब अगर एक बार इस ट्रीटमेंट को ले लिया तो क्या इसे दोबारा भी लिया जा सकता है?
हाँ, इसको दो से तीन बार लिया जा सकता है क्योंकि इसका एक साइकिल का सक्सेस रेट पैंतीस से चालीस परसेंट माना गया है।
हम्म। हम्म हम्म।
मतलब कि जो दंपति अभी ज़ीरो परसेंट पे था वो अपने जेनेटिक बेबी पुरुष को मिल ही नहीं पा रहा था, तो पहली साइकिल में चालीस परसेंट चांस होते हैं कि आपके एक या दो बच्चे गर्भाशय में ठहर जाएंगे जो हम भ्रूण तैयार करते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
और मल्टीपल साइकिल्स आप इसके ले सकते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं।
ओके, और इससे पहले कि मैं ये जानूं कि इस पूरे प्रोसेस में कितना टाइम लगता है, एक बार फिर अपने व्यूअर्स को बताना चाहूँगी कि अगर आप भी इस ट्रीटमेंट के द्वारा infertility को दूर करना चाहते हैं, यानी कि आप भी ICSI और IMSI के द्वारा अपने जीवन से infertility को आउट करना चाहते हैं, तो ज़रूर कर सकते हैं और कॉन्टैक्ट कीजिए इन कॉन्टैक्ट डिटेल्स पे जो कि आपके टीवी स्क्रीन पर लगातार फ्लैश कर रही हैं। तो इस पूरे प्रोसेस में डॉक्टर शोभा कितना टाइम इन्वॉल्व होता है?
टाइम इसमें सेम लगता है, जैसे आईवीएफ प्रोसीजर में हमारा टाइम लग रहा है, ये प्रोसीजर बिल्कुल सिमिलर है आईवीएफ के।
हम्म।
हाँ, इसमें सेम प्रोसीजर है, पहले हम अंडे बनाएंगे, कुछ इंजेक्शन्स लगाएंगे महिला को, फिर उनको बेहोश करके उनके अंडे बाहर निकाल लिए जाएंगे।
हम्म।
आईवीएफ में हम क्या करते हैं, एक पेट्री डिश में जो हस्बैंड के स्पर्म्स हैं वो वॉश करके डाल दिए जाते हैं और स्पर्म खुद से फर्टिलाइज करता है, वो नेचुरल सिलेक्शन से आपका फर्टिलाइजेशन हो रहा है।
हम्म।
ICSI में क्या है, क्योंकि स्पर्म्स मेल infertility की प्रॉब्लम है, स्पर्म्स के काउंट कम है और वो खुद से फर्टिलाइज नहीं कर सकते अगर हम उनका टेस्ट ट्यूब बेबी का प्रोसीजर करें तो इसमें हम अंडे की बाहरी परत हटा लेते हैं और उसमें जो इंजेक्ट है स्पर्म को वो हम खुद करते हैं अंडर माइक्रोस्कोप।
हम्म। हम्म।
तो टाइम ड्यूरेशन बाकी सारा प्रोसीजर आईवीएफ के सिमिलर ही रहता है, बस इसमें हमें एक एक्स्ट्रा काम करना होता है कि जो फर्टिलाइजेशन प्रोसेस है जो कि नेचुरली हो रहा था डिश के अंदर, वो नेचुरली ना होके फर्टिलाइजेशन पे हमें कराना पड़ता है।
यानी कि जब आईवीएफ भी कारगर साबित ना हो, उसके बाद अगर ये ट्रीटमेंट लिया जाए तो कारगर साबित होगा।
हाँ जी।
चलिए, इसी के साथ अगर हम कॉस्ट की भी बात कर लें कि अफोर्डेबिलिटी के हिसाब से देखा जाए तो कितना खर्चा आ जाता है इसमें?
आईवीएफ से इसका खर्चा बहुत अधिक नहीं है, मतलब 10 से पंद्रह हज़ार एक्स्ट्रा खर्चा आता है। तो अगर हमें लगता है कि जो मेल्स के स्पर्म्स हैं उसके काउंट में हमें लगता है कि आईवीएफ से शायद ना बात बने, तो हम टेन टू फिफ्टीन थाउजेंड का बजट एक्स्ट्रा बता के पेशेंट को ICSI का प्रोसीजर ले लेते हैं।
हम्म, तो आपने ICSI और IMSI जैसे ख़ास ट्रीटमेंट की बात की, मुझे लगता है कि हमारे दर्शक भी इसका फ़ायदा ज़रूर उठाना चाहेंगे क्योंकि वो भी अपने जीवन से infertility को दूर ज़रूर करना चाहेंगे। एंड I am sure कि हमारे दर्शकों को ये पूरी बात समझ में आ गई होगी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया करना चाहूँगी डॉक्टर शोभा, जो आप यहाँ आई और ICSI IMSI जैसे ट्रीटमेंट के बारे में हमसे बात की।
Thank you.
तो दोस्तों, अब आप में से जिन लोगों को भी ये लगता है कि बांझपन एक बहुत बड़ी समस्या है और इसे कभी सॉल्व नहीं किया जा सकता, उन लोगों को ये बिल्कुल नहीं सोचना है। अपने स्ट्रेस को ज़िंदगी से आउट कर देना है और खुशियों की एंट्री ज़िंदगी में करा लेनी है, क्योंकि infertility से ज़रूर आपको निजात मिल सकती है। ICSI और IMSI के बारे में अगर आप और जानकारी चाहते हैं ज़रूर जान सकते हैं, संपर्क कर सकते हैं, क्योंकि डॉक्टर शोभा और उनकी पूरी टीम हमेशा आपकी मदद करने के लिए तत्पर है।
Infertility से संबंधित किसी भी सवाल या इलाज के लिए संपर्क करें Mothers Lab IVF centre, 47 Harsh Vihar, Pitampura, New Delhi 110034। हमारी ईमेल आईडी है motherslabivf@gmail.com। हमारी वेबसाइट है www.bestivfclinicindia.com। आप हमें संपर्क कर सकते हैं इन नंबर्स पर zero nine five six zero five one two triple nine या zero double nine one zero five one six triple nine.
तो फिलहाल हमें इजाज़त दीजिए दोस्तों, एक और नए एपिसोड के साथ हाजिर होंगे जिसमें बात करेंगे infertility के उपायों की कुछ और नई संभावनाओं की। Till then you all have a very good care of yourself. स्वस्थ रहिए, अपना ख्याल रखिए, क्योंकि हमें आपकी फिक्र है।